हेलो गाईस केसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मिरे एक नए वीडियो में आज में आप लोगों को बताऊंगा गाईस कि Samsung Galaxy A23 5G फोन में आप लोग मैसेज रिंग टॉन को केसे सेट कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A23 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको message ringtone को change करना है आपके फोन में message आने पर जो एक ringtone बज़ रहे गई अगर आपको वो ringtone पसंद नहीं आ रहे है आपके फोन में WhatsApp का message आ रहे है Facebook का messenger से message आ रहे है आपके फोन में आपके फोन में message आने पर जो एक ringtone बज़ रहे है अगर आपको पसंद नहीं आ रहे है तो कैसे change करेंगे उसको तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाईस आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिएगा इस वीडियो को start करते है message ringtone को change करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने spawn के settings में जाना है settings में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे scroll down करेंगे guys तो आपको एक option मिलेगा sounds and vibration का तो इस sounds and vibration के option पे click कर देना है click करने के बाद या आप ठेक option मिलेगा notification sound का तो इस notification sound के option पे आपको click कर देना है click करती या पर आपको बहुत सारे ringtone देखने को मिलेंगे और क्लिक करने से ये play भी हो जाते तो क्लिक करके आप लोग तो पहले तो सुन लिजे इस sound को आप लोग फूल कर लिजे तब ही आपको यह आपर सुनने को मिलेगा notification sound या message ringtone sound तो यह आपर से सुन लिजे सुनने के बाद जो भी आपको पसंद आता है जो भी पसंद आता है आपको उस पे क्लिक करना है क्लिक करने का बैक कर देना है ऐसा करती है आपके फोन में यह message ringtone set हो जाएगा अभी message आने पर जो आपने ringtone set किया थागा इस वो ringtone बजने लगेगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy A23 5G phone में आप लोग message ringtone को set कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते हैं लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई